Friends, very very good evening. कैसे हैं आप सब, मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा कमेंट बॉक्स में। और इधर मम्मी देखिए क्या पिटारा सा खोल करके बैठी हैं। एक्चुअली ये जो बॉक्स है वो कुछ ऐसी डेकोरेटिव आइटम्स या जो भी मैं डी आई वाई करती रहती थी पहले, तो उसी का ये बॉक्स है। तो काफ़ी दिन से नहीं ओपन करके देखा था, तो आज मम्मी ने कहा चलो इसको ओपन करके देखते हैं, अगर कुछ निकलता है इससे अच्छा सा तो फिर इससे कुछ बनाते हैं। तो यस, आप लोग ऑलरेडी इसे देख चुके होंगे कि इससे मम्मी ने बहुत सुंदर सा झूला बनाया है। नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग देख लेना। तो पहले मैं बहुत बहुत ज़्यादा डी आई वाई करती थी, तो उसी का ये सारा सामान रखा हुआ है। अब आगे भी कुछ करने का मैं सोच रही हूँ। थोड़ी देर बाद मम्मी अपने रूम पर चली गई थी, उनको वहाँ पर काम है थोड़ा सा, तो इस वजह से उन्होंने कहा आज रूम पर जाती हैं। Hello friends, very very good evening. Evening तो नहीं है, रात का नौ बज गया है, बट गुड नाइट नहीं बोल सकती ना। यस yes, तो अभी मैं आ गई हूँ बेटू की अलमारी में और मैं निकाल रही हूँ बेटू के लिए लहंगा, जो उसका लहंगा है वो, क्योंकि कल है उसके स्कूल में जन्माष्टमी का फंक्शन, तो इस वजह से स्कूल से मैसेज आया है, थोड़ी देर पहले आया था, मतलब इवनिंग के टाइम आया था कि उसको उसी के अकॉर्डिंग ड्रेस पहनाया। ऐसा कुछ नहीं आया है कि उसे कुछ बना करके भेजना है राधा वगैरह, बट ऐसा क्या हो गया?
वो सामान रखने आए थे यार।
अच्छा, मैं यार उसका लहंगा ढूंढ रही, मिल ही नहीं रहा, पता नहीं कहाँ रखा है।
हाँ ये रखा था, ये वाला,
हाँ ये नहीं, लहंगा दिवाली पे नहीं था,
एक और था। अच्छा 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 अच्छा, रखा होगा इसमें।
पता नहीं। सो yes, मिल गया फाइनली, और मैं इसको सबसे ऊपर ही रख दे रही हूँ। एक सेकेंड, मॉर्निंग में बस निकालना रहेगा जल्दी जल्दी, हड़बड़ रहती ना फिर मिले ना मिले, तो मैं जो भी वो ड्रेस उसको पहननी रहती, वैसे तो डेली ड्रेस पहन के जाती है, फिर भी जब कुछ अलग उसे पहनना रहता है तब मैं उसके जो कपड़े हैं वो रात में ही निकाल के रख देती हूँ। बैग वगैरह उसका तो रात में ही देख करके रख देती हूँ, तो ठीक रहता है मॉर्निंग के लिए। और मैं इधर आ गई हूँ ये कपड़े देखने के लिए, क्योंकि ये वाले जो कपड़े हैं वो अच्छे तरीके से सूखे नहीं हैं और मैं इनको यहाँ पर नहीं डाल रही हूँ। तेज़ हवा चलेंगे तो फिर उड़ने का डर है, तो मैं कोई रिस्क नहीं ले सकती हूँ। रात में कुछ भी मौसम बदल सकता है, कोई भरोसा नहीं है। तो मैं सारे कपड़े ऐसे सोफे पर डाल दे रही हूँ।
किचन की हालत अभी ठीक नहीं है, मुझे अभी सही करनी है। थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने डिनर वगैरह किया है, इनको कुछ काम है तो काम करने लगे और बेटू भी अंदर लेट गई, सुलाने के लिए उसे लिटाया बट अभी वो सोई नहीं है। तो अभी किचन को भी मुझे थोड़ा सा क्लीन करना है। ये थोड़ा सा सामान है और ये थोड़ा सा सामान बिखरा पड़ा हुआ है। और ये मंगाए हैं मैंने दो स्प्रे पेंट, ये वाइट स्प्रे है एंड ये गोल्डन स्प्रे है। मेरे पास एक गोल्डन स्प्रे था, वो ख़त्म हो गया था। इसकी मैं कुछ डी I Y करने वाली हूँ और जो भी करूँगी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अभी करती हूँ या दिवाली के टाइम तक करती हूँ, देखती हूँ जैसा होता है। अब ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता है ना, तो अब कुछ कह नहीं सकते हैं। ये बेटू के कपड़े हैं जो मुझे लॉन्ड्री बैग में डालने हैं, बाद बाकी तो कपड़े मैंने सूखने के लिए डाल दिए हैं। और मैं इस तरीके से बात करती जा रही हूँ क्योंकि कहीं ट्राइपॉड रखने की जगह नहीं है, मजबूरी है मेरी, अभी तक ट्राइपॉड का कुछ हुआ नहीं है। और ये सारा सब कुछ एक सा हो गया है, कपड़े हैं, बस किचन मुझे क्लीन करने को रहेगी, वो मैं अभी थोड़ी देर में करूँगी। और देखते हैं दोनों लोग क्या कर रहे हैं। <laughs> क्या हुआ पता है, सब मुझसे बोल रहे थे जीजू हाय गाइज नहीं बोलते, जीजू आपके जीजू ये देखिए।
जी जो सुबह निकलते हैं आठ बजे और रात को निकल आते हैं नौ बजे। हाय गाइस, आ जा बेटू, तुम भी कर दो, आएगा जल्दी आओ। आप अकेले कर दो चलो। अच्छा
अच्छा, कभी सोचा था इतनी सारी सालियां मिलेंगी आपको?
सालियाँ हैं तो, लेकिन मिलती कहाँ है?
<laughs> क्या बोला, मिलेंगी इन the sense,
पतले हो गए नहीं।
Hi guys.
देख रहे क्या बोल रहे हैं, जीजू वाली बात कर दी इन्होंने आज।
इनको देखो, इनको बेटू करवा दो एक बार।
हाय गाइस, नन्नू आ, इसको नींद नहीं आ रही, इसको नींद नहीं आ रही है। <laughs> आज सारी शिकायत दूर हो गई, नन्नू ने भी हाय गाइस कर दिया, इन्होंने भी हाय हाय गाइस कर दी।
तेरे तेरे नहीं अच्छी लग रही,
मुझे नहीं दाढ़ी वाड़ी पसंद,
मुझे तो अच्छी लग रही,
मुझको नहीं पसंद,
तो नहीं पसंद,
मुझे तो अच्छी लगती है।
मुझे नहीं अच्छी लगती,
दिखाना जरा पास में,
मुझे गंदे हो,
गंदे हो, है ना नन्नू?
चेहरा ही पतला हो गया ना पहले से, सही लग रही है।
हम्म हम्म सब बोलते हो, सब बोलते हैं कि दुबले हो गए जीजू पहले से।
गंदे नहीं हो,
लेकिन कम हो गया लगता हमें भी है।
सब कुछ अपने ऊपर होता है यार, और ये शरीर है कभी एक सा नहीं रहता, कभी मोटे होते हैं कभी पतले रहते हैं। बाहर धूप में रहो तो रंग सांवला हो जाता है, घर में रहो तो रंग गोरा हो जाता है। तो ये सारी चीजें ऊपरी उसकी होती हैं, मेन चीज होता है इंसान। और ये इंसान देखो गब्बर सिंह बन गया। <laughs>
दिख रही है,
ए ठाकुर,
दिखाता हूँ, रुक जाओ अभी।
मुझे हो तो नथलाल कैसी हो, वरना होना हो कितनी बुरी लग रही।
बुरी बनी
इनको पता नहीं क्या शौक चढ़ा, मुझे बड़ी गंदी लगती है ऐसी वाली मुझ।
अभी तो बहुत बहुत बड़ी।
किसी दिन तुम सो रहे होगे सफा सट हो जाएगा।
हम्म
<laughs> फिर तुम्हें बनवानी पड़ेगी।
ये दाढ़ी नहीं है, बियर्ड करनी है, बियर्ड ये ये बड़ी करनी है ना थोड़ी देर।
मैं देखना किसी दिन यही होने वाला है।
अभी नहीं,
कौन कौन चाहता है मैं ऐसा करूं, जिस दिन ये सो रहे होंगे उस दिन खचा।
पूछ लो कितनी अच्छी लग रही नहीं।
अच्छा हाँ, कैमरे की ना बैटरी चली गई थी। Hi guys, अच्छा बिलेत ली।
अच्छा बिली थी बिल्ली मट्टी।
पापा को देखो, पापा तुम्हें देख रहे, पापा देखो।
पापा तो देखो।
अच्छा बिलेतली। मेरा बच्चा, मेरी क्यूटी पाई को निन्नू नहीं आती, ना दिन में आती ना रात में आती निन्नू मेरी क्यूटी पाई का है। सोना है नन्नू, सो जा नन्नू, सो जाओ।
नहीं नहीं।
कल नन्नू के स्कूल में फंक्शन है, कल नन्नू राधा बन के जाएंगी, राधा रानी बन के जाएंगी नन्नू। हाँ राधा, मम्मा ने कपड़े निकाल दिए आपके, सुबह पहना करके अच्छा सा मेकअप करके भेज देगी मम्मा, ठीक है? शर्म आ रही है?
नहीं
चलो लेटो लेटो, चलो लेटो, चलो सो जाओ।
नहीं नहीं
फिर मम्मा भी जा रही बाहर, थोड़ा सा काम फिनिश करेगी, फिर मम्मा भी सो जाएगी, ठीक है? इसे लेटा लो।
आओ बेटू चलो बच्चे,
नहीं
गॉश
गाइस आ जाओ, आ जाओ गाइस।
नहीं आऊंगी गाय, नहीं आऊंगी गाय,
ये वाला सब है ना, हाँ इधर सही है।
नहीं आऊंगी गाय।
और ये देखिए, एक मैं ये वाला कर्टन ऐसे डाल देती हूँ, मॉर्निंग में थोड़ी सी चमक वगैरह लगती है। और ये ओपन कर देती हूँ, कितना सुंदर लगता है ना इधर से, बहुत अच्छा नज़ारा लगता है देखने में। दिवाली दिवाली से हमेशा लगती रहती है। इस तरीके का है। मेट्रो की वजह से और रौनक लगती है यहाँ पर। काफ़ी सारे लोग मुझसे मेट्रो के बारे में पूछते रहते हैं, but I am really sorry, मैं एक बार और आप लोगों के साथ बता चुकी हूँ कि मैं नहीं शेयर कर सकती हूँ, एग्जैक्ट लोकेशन मैं नहीं शेयर कर सकती हूँ, फिर रही क्या जाएगा, फिर बचेगा ही क्या, है ना। तो इस वजह से थोड़ा सा आप लोग समझने की कोशिश किया करो। I hope आप बुरा नहीं मानोगे, मुझे पता है। तो चलिए, बातें तो बहुत हो गई, रात ज़्यादा हो जाएगी तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। मैं जाती हूँ, किचन क्लीन करती हूँ, उसके बाद अपना काम करती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर में या फिर डायरेक्ट मॉर्निंग में। बाय बाय। तो मैं आ गई हूँ किचन को क्लीन करने के लिए और बालों को मैंने थोड़ा सा बांध लिया है। काम करते वक्त खुले बाल बिल्कुल भी मतलब सही नहीं रहते हैं, बहुत उलझन देते हैं, गर्मी भी लगती है और फिर ठीक भी नहीं है, किचन में इधर उधर गिरते रहे। तो बालों को ऊपर टाई करके मैं आ गई हूँ रात की क्लीनिंग करने के लिए। डिनर वगैरह सारा कुछ हो ही गया था, मैंने बताया आपको। उसके बाद ये जो मेरा डेली का रूटीन रहता है तो मैं करती हूँ, मैं पाँच दस मिनट रुक करके मतलब थोड़ा सा आराम से करती हूँ। जब भी खाना वाना खा लेती हूँ और सारा काम हो जाता है, उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट करती हूँ, उसके बाद मैं क्लीनिंग करना स्टार्ट करती हूँ। और इधर बेटू कुछ आ गई थी कहने के लिए तो मैं उससे बात करने लगी। उसको नींद नहीं आने का नाम है, मतलब उसको लिटा के आती हूँ तब भी उसको एक घंटे तक नींद नहीं आती है। वो बाहर अंदर बाहर अंदर मतलब आती जाती रहती है और बातें करती रहती है। तो बस मैंने यहाँ पर काउंटर टॉप को अच्छे से पोंछ दिया है और एक बार मैं डिटॉल के कपड़े से इसको पोंछ दूंगी और मेरी किचन क्लीन हो जाएगी।
पर हो चुका है मेरा किचन पूरी तरीके से क्लीन। और ये जो स्प्रे की बॉटल है अब मैं इसको भी हटा करके रख दूंगी। और ये छोटा सा जो कपड़ा है वो भी मैं वॉश करके यहीं पर रख देती हूँ, तो सूख जाता है रात भर में। और उसके बाद जो मेन गेट है वो खुला हुआ है अभी तक, इसको भी मैं लॉक कर दूंगी। और बस मेरा फाइनल काम जो रात का है वो हो चुका है, बस इतना ही काम रहता है डेली का। और बस इसी के साथ करती हूँ मैं इस व्लॉग को एंड। आपको कैसा लगा, थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो इसे लाइक कर देना। जल्दी मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।